पूरे एक साल का शिडियूर बताता हूँ जब गर्मियों का सीधन शुरू होता है गोरी के बाद से और बारिश के पहले दिन तक मिट्टी के बरतन में रखे हुए पानी को ही पीना अच्छा पात्री को दिन को हमेशा जब बारिश शुरू हो जाती है उस दिन से लेकर और बारिश के अंतिम दिन तक तावे के बरतन में रखा हुआ पानी पीना हमेशा अच्छा होता है जब बारिश खतम होती है और सर्दियां शुरू होती है उस दिन से लेकर और फिर होली के दिन तक सोने के बरतन में रखा हुआ पानी अच्छा होता है गर्मी के दिनों में होली से लेकर बारिश के पहले दिन तक मिट्टी के बरतन में रखा हुआ पानी बहुत अच्छा होता है बारिश के पहले दिन से और होली के पहले दिन तक का जो समय है गर्मियों का ये मिट्टी का है फिर बारिश शुरू होके और बारिश का खतम होने तक ये तावे का है और बारिश खतम होके सर्थियां शुरू हो और फिर गर्मियां शुरू हो तो ये सोने का अब प्रशन उता है कि वह सोने के बरतन कहां से आएंगे इतनी महगाई के जमान तो नहीं होगा पाइला तो थोड़ा हो नहीं है सोना जो है ना सोना बहुत गर्म है और चानी बहुत ठणी है तो गर्मिया है तो सोने का पानी जहर है लेकिन वही पानी अमरूत है जब ठंड का समय है तो ठंड के समय में सोने के अरूधी का पड़ा हुआ पानी सोने के करता हूं mental disease में एकलिप्सी के disease है ना इनको चक्कर आते हैं बेहोश हो के गिर जाते हैं हाथ पर ठेड़े मेड़े हो जाते हैं एकलिप्टिक अटेक की best medicine है सोने के बरतन में रखा हुआ पानी जिनको depression बहुत होता है mental depression बहुत होता है उनकी best medicine है सोने के बरतन में रखा हुआ पानी जिनको हमेशा बुरे बुरे विचार आते रहते हैं हमेशा negative अभी मैं मर जाओंगा अभी वो मर जाएगा ऐसा हो जाएगा कुछ भी positive नहीं है जिनके life में उनकी best medicine है सोने के बरतन में रखा हुआ पानी जिनको कभी भी अच्छी नीन नहीं आती रात को हमेशा शिकायत करते हैं मैं सो या नहीं मैं सो या नहीं उनकी बेस्ट मेडिसन है सोने के बरतन में रखा हुआ पानी जिनका माइंड कभी डवलब नहीं हो पाया बहुत बार ऐसा होता ना शरीर बढ़ गया लेकिन माइंड बच्चे का ही है ऐसे बहुत सारे केसे आपके जीवन में आ सकते हैं उनकी बेस्ट मेडिसन है सोने के बरतन में रखा हुआ पानी और आखरी बात दे दो कफ की हर बीमारी की बेस्ट मेडिसन है सोने के बरतन में कुछ कफ, सर्दी, खासी, जुकाम, माइग्रेन, लेफ्ट में, राइप में, यह सब कफ की बीमारियां है, इनकी सब की बेस्च मेडिसीन है, सोने की बर्दन में रखा हूँ पानी है, इसलिए आप पूरी बात सुनी लेजे, कफ का रेंजम मैंने बता था कफ का एरिया क्या ह कर दो को थे रैंभोन करते हैं जुछा पर के सारे अंगोंगों पहना जाता हैं को को कंट्रोल करता है तो मैं कहने जा रहा हूँ वह ये कि हमारे जो गहने है वो सब हमारे health से जुड़े होई है स्वास्थ से जुड़े होई है जी ये अगुटी सोने की डालते हैं वो गरहों के चक्कर वाले हैं वरना हमेशा हात में जो अपूटियां पहनी जाती है normal cases में वो चानी क्यों लेकिन ग्रहों के चक्कर है किसी को मंगल का चक्कर है किसी को शरी का चकर मेशानी मताथ तो हम पहन थे